नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन और मैं हूं आपके साथ चिराग सुखीजा। मेरे साथ अंकिता मौजूद हैं। भारत बनाम इंग्लैंड आखिरी टेस्ट मुकाबला बचा है सीरीज का। ये मुकाबला धर्मशाला में 7 मार्च से खेला जाएगा और बीसीसीआई ने इस आखिरी मैच के लिए टीम इंडिया का ऐलान भी कर दिया है। सबसे पहले तो ये कयास लगाए जा रहे थे कि शायद रोहित शर्मा को आराम दिया जा सकता है पांचवें टेस्ट मैच से, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और ऐसा शायद इसलिए भी नहीं हुआ क्योंकि अब तो आराम की बात शायद कोई कर भी नहीं रहा होगा, क्योंकि जिस तरीके से ये पूरा दो दिन का समय हुआ है ऐसा लग रहा है कि अब आराम कोई नहीं मांगेगा। तो रोहित शर्मा भी पांचवां टेस्ट मैच खेलते हुए नजर आएंगे। जसप्रीत बुमराह की वापसी हुई है, बहुत बड़ी चीज है। जसप्रीत बुमराह पांचवें टेस्ट मैच के लिए वापस आ रहे हैं। KL राहुल को अभी भी बाहर रखा गया है, यानी कि KL राहुल फिट नहीं है, ये भी अब साफ हो चुका है कि KL राहुल खेलते हुए नजर नहीं आएंगे। सबसे पहले पूरी टीम देख लेते हैं फुल स्क्रीन पर, क्या टीम चुनी गई है पांचवें टेस्ट मैच के लिए। ये टीम जो है आपको खेलती हुई नजर आएगी पांचवां टेस्ट मैच। रोहित शर्मा कप्तान, जसप्रीत बुमराह उप कप्तान, यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल, रजत पाटीदार, सरफराज खान, ध्रुव जुरेल, के एस भरत, देवदत्त पडिक्कल, आर अश्विन, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, मोहम्मद सिराज, मुकेश कुमार और आकाशदीप सिंह स्क्वाड में शामिल हैं। यहां पर दो चीजें हैं, KL राहुल अभी भी अंदर नहीं आए हैं, जसप्रीत बुमराह वापस आ गए हैं और दूसरी तरफ वॉशिंगटन सुंदर को स्क्वाड से रिलीज कर दिया गया है। उन्हें कहा गया है कि आप खेलोगे तो हो नहीं, तो इसलिए आप जाकर कुछ और खेल लीजिए और सभी को यही संदेश है कि कुछ ना कुछ आप खेलते रहिए। तो अंकिता, सबसे पहले तो बड़ी चीज, आप तो रोहित शर्मा की फैन हो, आपके लिए तो गुड न्यूज आ गई है कि रोहित शर्मा को आराम नहीं मिल रहा है, क्या पता एक दो शतक और आ जाए।
बिल्कुल, देखिए उम्मीद तो यही है कि रांची में वो शतक नहीं आया तो उम्मीद करते हैं कि धर्मशाला में शतक आ जाए।
हम्म
और जैसे चिराग ने कहा कि अभी तो सबकी क्लास लग रही है तो डेफिनेटली आराम नहीं दिया जाएगा। तो जसप्रीत बुमराह के यहाँ पर वापसी हुई है, बहुत अच्छा प्रदर्शन हमने देखा है चिराग जसप्रीत बुमराह का रहा है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर देवदत्त पडिक्कल को भी स्क्वाड में शामिल किया गया। चिराग, क्या लग रहा है आपको कि यहाँ पर रजत पाटीदार जो कि लगातार खराब फॉर्म से जूझ रहे हैं, तो नंबर चार की पोजिशन में क्या देवदत्त पडिक्कल को जगह मिल सकती है प्लेइंग इलेवन में?
देखिए, मैं तो पिछले तीन दिन से कह रहा हूं, मेरे हिसाब से तो जगह नहीं मिलनी चाहिए। सीधी सी बात यह है कि एक टेस्ट मैच के लिए आप नहीं फेरबदल कीजिए। अब भी ये सीरीज आप जीत चुके हैं, रजत पाटीदार को आप बाहर करेंगे, देवदत्त पडिक्कल को अंदर करेंगे।
बिल्कुल।
और यही चीज तो हुई थी ना तिलक वर्मा के साथ भी। आपने देखा एशिया कप में जब आप फाइनल में पहुंच गए थे तब आपने बांग्लादेश के खिलाफ तिलक वर्मा को एक मुकाबला दिया था, तिलक वर्मा वहां पर चले नहीं थे।
हम्म।
फिर आपने कहा यार ये तो कैसा खिलाड़ी, आयरलैंड के खिलाफ इसके दो डक्स थे, एशिया कप में भी ये खेलता हुआ नजर नहीं आया।
हम्म।
और अब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए तिलक वर्मा की बात भी नहीं कर रहे हैं हम लोग, तो ऐसे में फिर आप एक मैच खिलाकर देवदत्त पडिक्कल से क्या निकाल लेंगे।
बिल्कुल।
ठीक है, रजत पाटीदार ने परफॉर्म नहीं किया है, रजत पाटीदार के भी आंकड़े हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे जिस तरीके का परफॉर्म उनका इस सीरीज में रहा है। रजत पाटीदार ने छह मैच छह पारियां खेली हैं इस टेस्ट सीरीज में और उनका औसत है दस के आसपास का। तो रजत पाटीदार ने निराश तो जरूर किया है, तिरसठ रन बनाए हैं, दस दशमलव की औसत से और बाकी खाने तो जीरो जीरो हैं ही, ठीक है, लेकिन एक मैच और दे दीजिए ना आप, जब तीन दे दिए तो एक और।
बिल्कुल, क्योंकि आप सीरीज तो जीत ही गए हैं तो डेफिनेटली वही होता है ना कि लास्ट मैच है और रजत पाटीदार का भी क्या पता यहाँ से
हम्म आप किसी के दबाव में आके तो नहीं बोल रही हैं ऐसा?
नहीं, ऐसा कोई दबाव नहीं है, क्योंकि देखिए रजत पाटीदार आ, मेरे हिसाब से बार बार आपने कई सारे लोगों को मौके दिए। नंबर तीन पर शुभमन गिल बल्लेबाजी करते हैं, उनका भी प्रदर्शन अच्छा नहीं था, लेकिन आपने मौके दिए, उस मौके को शुभमन गिल ने भुलाया और देखा वो नतीजा आपके सामने रहा है कि उनके बल्ले से भी अच्छी खासी लास्ट वाला जो मैच था ध्रुव जुरैल के साथ क्या कमाल की साझेदारी उनकी हुई थी और कहीं ना कहीं शुभमन गिल ने अपने आप को प्रूफ किया है, तो आप मौके दीजिए।
हम्म हम्म
एक मैच बचा हुआ है, रजत पाटीदार अच्छे प्रदर्शन वो करते हैं यार, घरेलू क्रिकेट में अच्छा प्रदर्शन किया उन्होंने, तो कहीं ना कहीं प्रेशराइज भी थोड़ा सा चीजें हो जाती हैं, तो मेरे हिसाब से लास्ट में मौका है और आप मौके दीजिए, क्या पता यहाँ से एक अच्छा स्टार्ट उन्हें मिल सके और आगे के लिए उनकी बात बन जाए।
हम्म बिल्कुल आगे के लिए बात बन जाए, लेकिन अपडेट तो ये भी है ना कि KL Rahul KL Rahul वापसी नहीं कर रहे हैं, वो लंदन चले गए हैं अपनी इलाज के लिए, और अगर KL Rahul वापसी नहीं कर रहे हैं इसका मतलब साफ है कि रजत पाटीदार या फिर देवदत्त पडिक्कल, अब ये दो ही ऑप्शंस आपके पास हैं, इन दोनों में से ही आपको सिलेक्ट करना है।
हम्म
और शायद अंकिता और मेरा मानना तो यही है कि आप रजत पाटीदार के साथ ही जाइए। आपका अगर अलग मानना है, आप देवदत्त पडिक्कल को अगर चाहते हैं कि वो प्लेइंग इलेवन में आए तो कमेंट बॉक्स में लिखते जाइए आपकी क्या राय है, वो भी जरूर आप कमेंट बॉक्स में लिखते जाइए और सब्सक्राइब जरूर करते चलिए चैनल को, क्योंकि हम Newsnationsports पर अंकिता एम कर रहे हैं एक लाख सब्सक्राइबर्स का।
बिल्कुल
अब बस कुछ ही दूर बचे हैं, एक लाख सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे तो फिर हम और आप मिलकर लाइव सेशन में ही केक भी काटेंगे और आपको वो सिल्वर प्ले बटन भी दिखाएंगे, तो सब्सक्राइब जरूर करते चलिए। दूसरी चीज़ ये अंकिता, KL Rahul तो नहीं है लेकिन जसप्रीत बुमराह की वापसी हो चुकी है। अब जसप्रीत बुमराह पिछला टेस्ट मैच नहीं खेले थे, उनके आंकड़े भी आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। जसप्रीत बुमराह ने कमाल का प्रदर्शन किया है थ्रू आउट द सीरीज, एकमात्र ऐसे तेज गेंदबाज है जो हम कहते हैं कि यार स्पिन ट्रैक पर भी ये खिलाड़ी विकेट्स निकाल कर देता है। तीन पारियों में, तीन मैचों में सत्रह विकेट्स इन्होंने लिए। यहाँ पर ये थोड़ा सा रन्स की जगह विकेट होना चाहिए। सत्रह विकेट इन्होंने लिए हैं, पांच विकेट हॉल एक बार और छह विकेट पैंतालीस रन देकर इनका ये बेस्ट स्कोर है।
बेस्ट रहा है इनका।
तो जसप्रीत बुमराह की जरूरत टीम इंडिया को भी है और हम सभी चाहते हैं कि जसप्रीत बुमराह वो एकदम फायर कर दें आते ही।
बिल्कुल, हम कहते हैं ना कि अंग्रेजों को गुमराह कौन करेगा, डेफिनेटली बुमराह ने किया है, वो कमाल किया है। जैसे चिराग ने कहा कि स्पिन ट्रैक में उन्होंने कमाल की बल्ले गेंदबाजी की है और जब जब भी बात होती है पार्टनरशिप बिल्ड करने की और उसको तोड़ने की, तो कौन याद आता है? जसप्रीत बुमराह। तो जो बुमराह की कमी जो थी ना वो चौथे मैच में चलिए वहां पर पूरी हुई।
हम्म
हम डर रहे थे बहुत ज्यादा चिराग की वो मैच हाथ से निकलता हुआ नजर आ रहा था, लेकिन फिर वहां पर आए ध्रुव जुरैल, जिन्होंने एक कहते हैं ना संकट मोचक बनकर आए थे टीम के लिए और कमाल की बल्लेबाजी उनके बैट से देखने को मिली।
हम्म
इसके अलावा शुभमन गिल भी डरते डरते उन्होंने भी पार्टनरशिप जो बिल्ड की है, लेकिन तारीफ करनी उनकी भी बनती है।
हम्म
लास्ट में अगर आप पिच पर टिक गए।
लेकिन अंकिता शुभमन गिल और वो वो चलिए बल्लेबाजी ठीक है, ध्रुव जुरेल और शुभमन गिल है, लेकिन जसप्रीत बुमराह पिछले टेस्ट मुकाबले में नहीं थे, उनकी जगह मौजूद थे वहां पर आकाशदीप सिंह जिन्होंने अपना डेब्यू किया था।
हम्म।
अब पांचवा टेस्ट यहां पर कंफ्यूजन ये पैदा कर रहा है कि अगर जसप्रीत बुमराह वापस आ जाएंगे, आप उस खिलाड़ी को बाहर कर देंगे जिसने आते ही तीन विकेट कौन से लिए थे, जैक क्रॉली, बेन डकेट और ऑली पॉप, ऊपर के तीनों उड़ा दिए थे आते ही आकाशदीप सिंह ने।
हम्म।
तो ये तो उनके साथ नाइंसाफी होगी ना। फिर या तो आप मोहम्मद सिराज को बाहर करेंगे या फिर आप आकाशदीप सिंह को बाहर करेंगे, या ये भी सोच हो सकती है कि धर्मशाला में तीन खिला लीजिए, बुमराह भी खिला लीजिए, जसप्रीत मोहम्मद सिराज भी खिला लीजिए और आकाशदीप सिंह भी खिला लीजिए।
हम्म। हम्म। मोहम्मद सिराज को बिगड़ा दें, मतलब दो स्पिन आप रखिए।
हम्म तो क्या सोच रहेगी टीम इंडिया की आपके हिसाब से?
देखिए मेरे हिसाब से आकाशदीप को बाहर नहीं करना चाहिए, लेकिन अब वही है ना कि मैच शायद इंडिया जीत चुकी है तो शायद यहाँ पर सिराज को या फिर बुमराह को रख के, जैसे आपने कहा कि क्या पता तीनों ही गेंदबाजों को, तेज गेंदबाजों को वहां पर रखा जाए और इधर से आपके स्पिन डिपार्टमेंट से कुलदीप यादव और आपके पास अश्विन है, जडेजा भी है, तो बड़ा मुश्किल रहेगा।
अश्विन और जडेजा,
लेकिन फिर भी मैं कहूंगी कि शायद यहाँ पर आकाशदीप को ड्रॉप किया जाएगा, शायद मेरे हिसाब से।
मतलब ये तो मेरे हिसाब से अगर ड्रॉप किया जाएगा तो नाइंसाफी हो जाएगी ना, उस खिलाड़ी ने मतलब क्या बुरा कर दिया, आते तीन विकेट उसने निकाल कर दिए।
नहीं बिल्कुल नहीं, नहीं कोई कुछ बिगाड़ा नहीं है, लेकिन फिर आपके पास जगह कहाँ होती है अगर आपको फिर, या फिर किसी एक को निकालना पड़ेगा, शायद आपको कुलदीप को, सिराज को, हाँ सिराज को, किसी एक का पत्ता।
हम्म सिराज को या सिराज को या सिराज या कुलदीप, किसी एक का भी पत्ता यहां पर कट सकता है।
लेकिन मेरे हिसाब से शायद सिराज को शायद निकाल सकते हैं, क्योंकि अगर ओवरऑल मैं उनकी करियर की आगे मतलब इस सीरीज की बात करूं, बिल्कुल इस सीरीज की बात करूं, हम्म हम्म
करियर की भी नहीं, और जिस तरीके से मतलब स्पिन ट्रैक्स ही ज्यादातर रहते हैं, तो ऐसे में हम फिर वो इंग्लैंड की सोच हो सकती है कि आप तीन पेसर्स खिला लो, इंडिया शायद वो तीन स्पिनर्स और दो पेसर के साथ ही स्टिक रहना चाहेगी, तो मोहम्मद सिराज को आप रेस्ट दे सकते हैं इस मुकाबले के लिए।
हम्म बिल्कुल डेफिनेटली आपने सबको आराम दिया है, तो सिराज को एक बार फिर से मौका दीजिए आराम करने का। और जिस लय में नजर आ रहे हैं, क्योंकि कॉन्फिडेंस यहाँ से उनका लूज हो जाएगा। आपने एक मैच में मौका दिया, उसके बाद फिर आप दूसरे मैच के लिए आ, उनके दिमाग में भी चल रहा होगा क्या पता मुझे मौका मिलेगा नहीं मिलेगा, स्क्वाड में नाम है लेकिन प्लेइंग इलेवन में क्या मुझे मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा।
हम्म
तो मेरे हिसाब से आ, देखिए बहुत सारी दुविधा है अगर आप यहाँ पर स्पिन के साथ जाएंगे, कंफ्यूजन है, बट यही है कि सिराज को भी आप बाहर कर सकते हैं और आकाशदीप को बार बार हम यही कह रहे हैं कि बी टीम के साथ रोहित शर्मा खेल रहे हैं, तो डेफिनेटली यहाँ पर युवाओं को मौका देना चाहिए।
कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है
और आकाशदीप जिन्होंने आते ही तीन विकेट लिए और बड़े विकेट थे चिराग, ऑली पॉप का विकेट था, बेन डकेट का विकेट था और जैक क्रॉली का, जो कि आपने देखा होगा कि जैक क्रॉली जो अगर टिक गए मैदान पर तो फिर उनका विकेट लेना मुश्किल नहीं, नामुमकिन रहता है।
जैक क्रॉली का।
लेकिन वहां पे आकाशदीप ने डेब्यू किया, डेब्यू मैच में जिस तरीके से उनका प्रदर्शन रहा है, कमाल की गेंदबाजी उनकी ओर से देखने को मिली है, तो यहां से अगर उनको ड्रॉप किया जाएगा तो फैंस के लिए भी झटका रहेगा और शायद फिर उम्मीदें भी टूट जाएंगी उनकी।
हम्म बिल्कुल। अब एक नाम और था ऐसा जिस पर सभी लोग उम्मीद कर रहे थे अंकिता कि शायद एक परसेंट चांस, कहीं दूर से कोई रोशनी की किरण दिखाई दे रही थी कि विराट कोहली वापस आ सकते हैं क्या, लेकिन जब ये स्क्वाड आया है, ये पांचवें टेस्ट के लिए टीम इंडिया का ऐलान हुआ है, उसमें विराट कोहली का नाम तो नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
अब यानी कि ये पांच टेस्ट मैचों की सीरीज जो है बिना विराट कोहली के इंडियन क्रिकेट फैंस ने देखी है, चिराग सुखीजा ने देखी है, अंकिता मिश्रा ने देखी है, आप सभी ने भी देखी है। क्या आपको अच्छी लगी ये पांच टेस्ट मैचों की सीरीज? जीत गए भले ही, भले ही टीम इंडिया ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया।
देखिए विराट को तो विराट को तो आना चाहिए क्योंकि देखिए बहुत कंट्रोवर्शियल ये स्टेटमेंट हो जाएगा, लेकिन मेरे हिसाब से विराट कोहली को आपको लास्ट मैच में या दो मैच में तो आना चाहिए था।
हम्म
रोहित शर्मा को आपने अकेले छोड़ दिया यार, मतलब वर्ल्ड कप में साथ थे, आपको टेस्ट मैच में भी साथ देना चाहिए था।
हम्म
अकेला बंदा मैदान पर रहा और जब भी जरूरत पड़ी है, वो खुद भी बोलते हैं रोहित शर्मा की टेस्ट क्रिकेट अगर आपको सीखना है तो विराट कोहली से सीखिए, क्योंकि देखिए चालीस मैच जिता चुके हैं विराट कोहली, कमाल की फॉर्म में विराट कोहली नजर आए थे। वर्ल्ड कप में भी दिल टूटा था, हम वर्ल्ड कप नहीं जीत पाए, लेकिन साथ दिया था विराट कोहली ने रोहित शर्मा का। और देखिए अगर इंग्लैंड की मैं बात करूं तो आठ पारियों में दो सौ सत्तानवे रन है रोहित शर्मा के और औसत जो है वो सैंतीस के करीब का रहा है। एक अर्धशतक एक शतक भी है। देखिए धर्मशाला से उम्मीद है कि वहां पर वो अच्छा प्रदर्शन करें, लेकिन जो आपने सवाल किया ना कि विराट कोहली को तो होना चाहिए, आपके हिसाब से आप बताइए। देखिए आपने तो देख लिया ना, आपके तो फेवरेट है वो, आपके आइडियल भी है।
नहीं, मैं मैं तो बोल रहा हूं, मैं तो हमेशा हमेशा बोलता हूं मैं कि आपने टेस्ट सीरीज देखी, हमने टेस्ट सीरीज जीती, हमें बहुत खुशी हुई, लेकिन वो एक चीज जो है ना वो हमेशा खलती रहेगी, क्योंकि हम बहुत लंबे टाइम से टेस्ट क्रिकेट जब से देख रहे हैं।
हम्म
आ, मैं तो जब से मतलब 2012-13 से अगर हम बात करें तो लगातार विराट कोहली तो हर टेस्ट सीरीज का हिस्सा होते ही हैं लगभग।
हम्म और पहली बार ऐसा हुआ कि वो
और अब पहली बार ऐसा हो रहा है कि पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज से विराट कोहली गायब रहे हैं। अब पांचवें टेस्ट का भी स्क्वाड आ चुका है, इसमें भी विराट कोहली नहीं है, तो ये विराट कोहली के फैंस के लिए तो थोड़ी बुरी खबर जरूर है। लेकिन अब आगे बचा है Dharamshala test. WTC points table के लिहाज से भी ये टेस्ट मैच काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी भी टीम इंडिया दूसरे नंबर पर है। टीम इंडिया चाहेगी कि पहले नंबर पर जाए, वो थोड़ा सा अपना स्थान जो है और पुख्ता करे डब्ल्यूटीसी फाइनल खेलने के लिए, इसीलिए धर्मशाला टेस्ट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस टीम में प्लेइंग 11 में शायद आपको ज्यादा कुछ बदलाव नहीं देखने को मिलेंगे, जसप्रीत बुमराह अंदर आ जाएंगे और शायद एक कोई गेंदबाज बाहर हो जाएगा। लेकिन क्या धर्मशाला टेस्ट में इंग्लैंड हमें चुनौती दे सकती है एक बार फिर से, क्योंकि जो रूट फॉर्म में लौट चुके हैं अंकिता।
देखिए जो रूट फॉर्म में लौट चुके हैं, लेकिन आपके पास गेंदबाजी में आ गए हैं जसप्रीत बुमराह, जो कि कमाल की गेंदबाजी उन्होंने पूरे सीरीज में करी है और धर्मशाला में उम्मीद रहेगी कि एक बार फिर से बूम बूम बुमराह एक बार गुमराह करेंगे अंग्रेजों को।
हम्म
और आ, लेकिन के एस भरत की भी एंट्री हुई है यहाँ पर, स्क्वाड में शामिल किया गया उन्हें।
वो तो स्क्वाड में ही है, मतलब उनको ड्रॉप कर दिया गया था पहले दो मैचेस के बाद, उसका ध्रुव जुरेल को चांस दिया गया।
हम्म हम्म
स्क्वाड में तो थे ही वो, बट अब जो है ना बहुत मुश्किल लग रहा है कि एस भरत के लिए आगे चांसेस मिलना, क्योंकि लगातार उनको एक लंबा रन दिया गया था।
हम्म
आ, अब के एस भरत को मेरे हिसाब से पांचवें टेस्ट के लिए तो शायद टीम बिल्कुल भी सोच विचार भी नहीं कर रही होगी उनकी तरफ जाने के लिए, क्योंकि ध्रुव जुरेल ने ऐसा परफॉर्म कर दिया है कि अब के एस भरत का तो शायद वहां से पत्ता कटता हुआ नजर आएगा।
बिल्कुल।
लेकिन शुभमन गिल एक और ऐसे नाम है जिन्होंने बहुत इंप्रेस किया है बाद के टेस्ट मैचेस में। उन्होंने एक शतक लगाया, वो मुश्किल परिस्थितियों में लगाया वो शतक दूसरी पारी में। अब किसी भी टेस्ट मैच की दूसरी पारी में शतक लगाना काफी ज्यादा मुश्किल होता है, और उसके बाद एक 91 की पारी आई, वो भी दूसरी इनिंग्स में आई थी। तो यहां पर आठ पारियों में 342 रन, अड़तालीस दशमलव आठ छह का औसत, एक अर्धशतक, एक शतक। और जैसा कि मैंने बताया वो अर्धशतक है, वो किसी शतक से कम नहीं है अंकिता। 91 आए थे, रन आउट हो गए थे।
बिल्कुल।
शुभमन गिल से धर्मशाला में बहुत ज्यादा आस रहने वाली है एक बार फिर से।
बिल्कुल आस रहेगी, क्योंकि ये बल्लेबाज जो है हर बार इन्होंने प्रूफ किया है, चाहे टी ट्वेंटी फॉर्मेट में हो, ओडीआई फॉर्मेट हो, लेकिन जब टेस्ट मैच की बात आती है तो शुभमन गिल से उम्मीदें इसलिए भी हो जाती है कि नंबर तीन पर बल्लेबाजी करते हैं और विराट कोहली का आ, इन्हें कहा जाता है रिप्लेसमेंट के तौर पर, अगर विराट कोहली नहीं होंगे तो शायद नंबर तीन पर बल्लेबाजी करेंगे।
हम्म बहुत बड़ी स्टेटमेंट है।
आपको शुभमन गिल तैयार किया जा रहा है सभी बल्लेबाजों को। हमने देखा है कि यशस्वी जायसवाल जिस फॉर्म में नजर आ रहे हैं, ओपनिंग करते हैं वो, तो कहीं ना कहीं छवि नजर आती है यहाँ पे वीरेंद्र सहवाग की और रोहित शर्मा का कॉम्बिनेशन कहा जाता है इन्हें।
हम्म।
इसके अलावा शुभमन गिल की जब जब बात होती है तो विराट कोहली का जिक्र भी होना लाजमी है। नंबर तीन पर तैयार किया जा रहा है उन्हें। और हम कहते हैं ना कि सीनियर प्लेयर हैं और जूनियर प्लेयर की बात जब होती है वो भी कभी सीनियर होंगे, तो ऐसी लेगेसी जो होती है पास होती रहती है। तो शुभमन गिल को शायद इसलिए तैयार किया जा रहा है चिराग के नंबर तीन पर वो बल्लेबाजी करें और एक विराट कोहली का, हम कहते हैं ना सबके रिकॉर्ड्स टूटते हैं, सचिन का रिकॉर्ड,
और शुभमन गिल ना वो वो मिक्सचर टाइप के आपको वहाँ पर नजर आएँगे, ना तो एक्सपीरियंस्ड खिलाड़ियों में नजर आते हैं और ना ही बिल्कुल युवा टीम में नजर आते।
हाँ।
बीस से ज्यादा test match by the way खेल चुके हैं शुभमन गिल। वो रोहित शर्मा के बाद बल्लेबाजी में अगर आप देखेंगे तो सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस शुभमन गिल को ही है। और जब शुभमन गिल फॉर्म में नहीं थे तब कहीं ना कहीं टीम इंडिया ना लड़खड़ाई हुई नजर आती थी, क्योंकि तीन नंबर एक ऐसी पोजीशन होती है किसी भी फॉर्मेट में जहां से गेम आपको बनाना पड़ता है, धीरे धीरे आपको आगे लेकर जाना पड़ता है।
हम्म बिल्कुल
ओपनर्स ठीक है, ओपनर्स कोशिश करते हैं कि अगर एक बार सेट हो गए तो थोड़ी तेज शुरुआत भी दिला दे, लेकिन जब विकेट गिरता है तो नंबर तीन का जो काम होता है वो बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। और शुभमन गिल ने जब जब टीम इंडिया मुश्किल में फंसी है तब तब अब उन्होंने रन बना दिए हैं, इसीलिए शुभमन गिल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट भी हो जाते हैं। अब लास्ट में जाते जाते अंकिता, कुछ बात और जो है जो मन में वो कर रही है कि सरफराज खान जब आए डेब्यू में कमाल कर गए और कमाल करके छा गए।
हम्म हम्म बिल्कुल हम्म
पहली पारी में 62 रन आउट हो गए थे, दूसरी पारी में 68 नॉट आउट, लेकिन जब बाद में आए, बाद में बल्ला नहीं चला।
हम्म
लोग कह रहे हैं कि किसकी नजर लग गई।
देखिए हर बार मौके, मैं कहती हूँ बार बार आपका दिन नहीं होता है, शायद वो दिन उस दिन सरफराज का नहीं था।
हम्म
और ऐसे हमने देखा है कि पहले मैच से आप जज नहीं कर सकते, दूसरे मैच से आप जज नहीं कर सकते। तो डेफिनेटली सिराज ने, माफ़ कीजिएगा, सरफराज खान ने अपने आप को प्रूफ किया है।
हम्म
पहला मैच खेला उन्होंने, वो खौफ नजर नहीं आया। हम कहते हैं ना वो डर होता है थोड़ा सा कि सामने इंग्लैंड की टीम है और आप टीम इंडिया के लिए बैटिंग कर रहे हैं, नर्वसनेस बिल्कुल भी नहीं थी उनके अंदर, बेखौफ वो बल्लेबाजी कर रहे थे।
हम्म
तो देखिए मैं नहीं कहूँगी, बहुत अच्छी बल्लेबाजी वो करते हैं और डेफिनेटली धर्मशाला में बल्ला चलेगा उनका। और इंडिया कॉन्फिडेंस इसलिए भी होगी क्योंकि मैच जो है वो जीत चुकी है, सीरीज बस जीतने की ललक है उनके अंदर। तो सरफराज खान मेरे हिसाब से बल्ला नहीं चला है, फैंस नाखुश भी होंगे क्योंकि देखिए डोमेस्टिक में इतना अच्छा रन बना के वो आ रहे हैं और पहले मैच में भी उन्होंने अपने डेब्यू मैच में अच्छा प्रदर्शन किया था। चिराग जैसे कहा कि बासठ रन और अड़सठ रन की शानदार पारी उनके बल्ले से देखने को मिली थी। तो उम्मीद करते हैं कि धर्मशाला में एक अच्छा आ, अच्छी बैटिंग उनके बल्ले से देखने को मिलेगी। आप क्या कहेंगे, आपने अभी सवाल किया।
हम्म नहीं, मैं तो कह रहा हूं, और खेलते ही वो बीसीसीआई के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में भी चले जाएंगे। एक एक मैच, ध्रुव जुरेल एक मैच और सरफराज खान एक मैच, यानी कि धर्मशाला टेस्ट ये दोनों खिलाड़ी अगर खेल लेते हैं तो बीसीसीआई के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के ग्रेड सी में ऑटोमेटिकली चले जाएंगे और वो एक करोड़ रुपए सालाना कमाई होनी भी शुरू हो जाएगी।
हम्म
तो सिर्फ आ, वो देशभक्ति नहीं, अब थोड़ा सा जो है जेब भी गर्म होनी शुरू हो जाएगी, तो और ज्यादा बढ़िया प्रदर्शन की उनसे उम्मीद रहने वाली है।
बिल्कुल।
चलिए फिलहाल इस लाइव सेशन में इतना ही। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है न्यूज़ नेशन को तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब भी कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि देश और दुनिया से जुड़ी हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंचे। देखते रहिए न्यूज़ नेशन।